Good morning guys. आज हम फर्स्ट फ्लाइट से madem rides the bus का सेकंड पार्ट लेकर आए हैं। फर्स्ट पार्ट में हमने पढ़ा कि एक वली नाम की छोटी लड़की, जिसका पूरा नाम वली अम्माई था, एट इयर्स ओल्ड लड़की है वो, उसके गांव से एक बस होकर गुजरती है। तो फैसिनेशन के कारण वो उस बस में बैठना चाहती थी, शहर का एक राउंड लगाना चाहती थी। तो किसी तरह से उसे बस में चढ़ने का सौभाग्य मिला और बस में जब वो यात्रा कर रही है तो उसके दौरान जो वो जो जो एक्सपीरियंसेस वो गेन कर रही हैं उसको एक इस राइटर ने बहुत ही खूबसूरती के साथ दिखाया है। तो पीछे की कहानी में हमने पढ़ा था कि एक ओल्ड वुमन थी जो उसे बोल रही थी कि आपको ऐसे घर से नहीं निकलना चाहिए, आप छोटी बच्ची हो और घर से आपके साथ कोई होना चाहिए था। तो वो जवाब देती है कि वो अपनी केयर खुद कर सकती थी। आगे की कहानी देखते हैं। Her first journey, what careful painstaking elaborate plan she had had to make for it. उसकी पहली यात्रा कितनी सावधानी वाली थी, पेनस्टेकिंग कितनी कष्टकारी थी। Elaborate plans she had had to make for it, इसके लिए उसे बड़े डिटेल्ड प्लान्स बनाने पड़े थे। She had thriftily saved whatever stray coins come her way, और उसने जो पैसा उसे मिलता था, she had thriftily, thriftily means बहुत ही किफ़ायती तरीके से, सेव्ड, उसने बहुत ही किफ़ायती तरीके से वो सब सेव किया। Whatever stray coins came her way, उसके पास जो भी छुट्टे पैसे आते थे, स्ट्रे कॉइन्स छुट्टे पैसे आते थे, जिस भी तरह से आते थे, resisting every temptation to buy peppermints, toys, balloons and the like, है ना। उसकी जो लालसा होती थी पेपरमिंट की टॉफ़ियाँ खरीदने की, खिलौने खरीदने की, बलून या और भी जो बच्चे सामान खरीदते हैं, उस सारी टेम्पटेशन को रोक कर जो भी उसके पास खुले पैसे आते थे, किसी तरह से किफ़ायती तरीके से उन्होंने उन पैसों को बचाया था। And finally she had saved a total of a sixty पैसे, और अंत में जाकर वो साठ पैसे जोड़ पाई थी या बचा पाई थी। How difficult it had been ये कितना मुश्किल रहा होगा, particularly that day at the village fair, ये कितना मुश्किल रहा होगा खासकर उस दिन जिस दिन गांव का मेला हो। But she had resolutely stifled a strong desire to ride the merry go round. और उसने कितनी दृढ़ निश्चितता के साथ, कितनी मजबूती के साथ अपनी उस मजबूत इच्छा को, जब बच्चों के सामने झूला रख दिया जाए और झूले झूलने का क्रेज बच्चों को ज़्यादा होता है, और उस समय उसने अपने उस स्ट्रॉन्ग डिज़ायर को, झूला झूलने की डिज़ायर को भी उसने दूर कर दिया, दबा दिया। Even though she had the money, जबकि उसके पास पैसे थे। After she had enough money saved, हालांकि उसने काफ़ी पैसे बचा लेने के बाद, her next problem was how to slip out of the house without her mother's knowledge. उसकी अगली परेशानी जो थी वो ये थी कि उसकी माँ की नॉलेज के बिना, यानी उसकी माँ के जाने के बिना वो घर से बाहर कैसे निकली। But she manage this without too much difficulty, लेकिन उसने इसको <coughs> बिना ज़्यादा परेशानी के ही मैनेज कर लिया था। Every day after lunch her mother would nap from about one to four or so. Her rose lunch के बाद उसकी माँ दोपहर में एक से चार बजे तक या इससे अधिक के समय तक वो सोती थी। Valli always use these hours for her excursions, और वली ये समय हमेशा अपने मनोरंजन के लिए इस्तेमाल किया करती थी। As she stood looking from the doorway of her house, जैसा कि वो अपने घर के सामने के दरवाजे पर खड़ी होती थी, बाहर की तरफ देखती रहती थी। Sometimes even ventured out into the village, और कई बार वो गांव से बाहर जाने का खतरा भी, अ, उठाती थी। Today these same hours could be used for her first excursion outside the village, और आज वही घंटे उसने अपनी बाहर की यात्रा के लिए, गांव के बाहर की यात्रा के लिए इस्तेमाल किए थे। The bus rolled on now cutting across a bare landscape. बस अब एक <coughs> पेड़ विहीन बेयर लैंडस्केप, जहाँ पर पेड़ ना हो, वहाँ से, आ, उस कटे हुए जगह से होकर निकली। Now rushing through a tiny hamlet, अब वो एक छोटे से हैमलेट से होकर गुजरी। और passed an odd wayside shop, और रास्तों में लगी हुई जो शॉप्स होती हैं, ऑड टाइप की शॉप्स, उनको क्रॉस करते हुए निकली। Sometimes the bus seemed on the point of gobbling up another vehicle, और कभी कभार ऐसा लग रहा था कि ये बस किसी पॉइंट से ऐसा लग रहा था कि ये बस आने वाले व्हीकल को निगल जाएगी। That was coming towards them, जो कि उनकी तरफ आ रहा है, ऐसा लग रहा था। और a pedestrian crossing the road, या फिर उस पैदल चलने वाले व्यक्ति को निगल जाएगी जो रोड को क्रॉस कर रहा था। But lo somehow it passed on smoothly, किसी तरह से वो बस स्मूथली <coughs> चलती रही। Leaving all obstacles safely behind, और जितनी भी बाधाएँ थी उनको वो पीछे छोड़ते हुए सुरक्षित रूप से आगे बढ़ती चली गई। Trees came running towards them, और पेड़ उनके सामने दौड़ते हुए आ रहे थे। But then stopped as the bus reached them, और जैसे ही बस उनके पास पहुँच जाती वो पेड़ मानो रुक जाती। And simply stood there helpless for a moment, और एक क्षण के लिए मानो वो निसहाय होकर रोड के किनारे, by the side of the road before rushing away in the other direction, यानी <coughs> रोड के किनारे जब बस उनके पास में पहुंचती तो ऐसा लगता मान को निसहाय होकर वो चुपचाप खड़े रहते, और ऐसा तब तक होता कि जब तक बस अपनी अगली डायरेक्शन में आगे भागकर ना जाती। Suddenly Valli clapped her hands with glee, <coughs> अचानक वली ने खुशी के मारे ताली बजाना शुरू कर दिया। अ यंग काउ, एक गाय, tail high in the air, उसकी पूंछ सीधी हवा में थी, ऊंची थी, वॉज रनिंग वेरी फास्ट, जो बहुत तेज़ी से भाग रही थी, right in the middle of the road, जो सड़क के बीचों बीच थी, right in front of the bus, ठीक बस के सामने। The bus slowed to a crawl, बस धीरे करते करते रेंगते हुई रुकी। The driver sounded his horn loudly again and again, और ड्राइवर ने बार बार अपने हॉर्न को तेज़ी से और ज़ोर ज़ोर से बजाया। But the more he honked the more frightened the animal became and the faster it galloped. जितना ज़ोर से वो हॉर्न बज रहा था वो जानवर उतना ही डर रहा था। फास्टर it galloped, और उतनी ही तेज़ी से वो दौड़ रहा था। Always right in front of the bus, लेकिन दौड़ हमेशा बस के सामने ही रहा था, यानी वो गाय। Somehow this was very funny to Valli, किसी तरह से <coughs> वनी वली के लिए बहुत फ़नी था। She laughed and laughed until there were tears in her eyes, और वो इतना हंसती रही, इतना हंसी कि जब तक कि उसकी आंखों में आंसू नहीं आ गए वो तब तक हंसती रही।
Hey lady, haven't you laughed enough, called the conductor. Conductor ने उसे बुलाया और पूछा, हे लेडी, क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुम आज बहुत हंसी हो? Better save some for tomorrow, बेहतर होगा कि कुछ हंसी कल के लिए भी बचा कर रखो। At last the cow moved off the road, और आखिरकार काउ गाय रोड से हट गई। And soon the bus came to the rail road crossing, और फिर जल्दी ही बस एक रेल रोड की क्रॉसिंग पर आ गई। A speck of a train, a speck of a train could be seen in the distance, और ट्रेन के आने की आवाज़ को दूर से देखा जा सकता था, या ट्रेन की सेंस को देखा जा सकता था। Growing bigger and bigger as it drew nearer, और जैसी ही वो ट्रेन पास आती जा रही थी वो बड़ी होती चली जा रही थी। Then it rushed past the crossing gate, फिर वो तेज़ी से उस क्रॉसिंग गेट से होकर गुजरी। विद द ट्रेमेंडस रोर, वो भी बहुत शोर के साथ, रोर एंड रेटल, और बहुत तेज़ आवाज़ के साथ वो गुजरी। शेकिंग the bus, इससे बस में भी कंपन पैदा हो गया था, बस भी हिल रही थी। Then the bus went on, फिर वो बस चलती चली गई। And past the train station, उसने ट्रेन स्टेशन को भी पार कर लिया। From there it traversed a busy, थोड़ी देर के लिए बिजी थी बस, मतलब बस बिजी हो गई। Well laid out shopping street, क्योंकि वहाँ पर आ, कुछ अच्छी सजी हुई दुकानें थी गलियों में। एंड अ टर्निंग मोड़ थे। एंटर्ड अ वाइडर थ्रोफेयर, और एक बड़ा सा एक मतलब एक पब्लिक रोड थी जिस पर बहुत सारे लोगों की भीड़ थी। Such a big bright looking shops, और बड़ी बड़ी दुकानें <coughs> जो देखने में बहुत अच्छी लग रही थी। What glittering displays of clothes and other merchandise, और वहाँ पर लोगों के कपड़ों की चमक थी। एंड अदर मर्चेंडाइज, और दूसरी चीज़ों की दुकानों में जो सामान लगा हुआ था। सच अ बिग क्राउड्स, और बहुत भीड़ भाड़ वाला वो रोड था। स्टक डम विद वंडर, <coughs> वो हैरान खड़ी रह गई। Valli gaped at everything, Valli हर चीज़ को बड़ी हैरानी से देख रही थी। Then the bus stopped, तब बस रुकी। And everyone got off except Valli, और हर कोई उतर गया सिवाय वली के, यानी वली को छोड़कर हर कोई उस बस से उतर चुका था। Hey lady, said the conductor, conductor ने कहा, hey lady, aren't you ready to get off, क्या तुम उतरने के लिए तैयार नहीं हो? This is as far as your thirty paise takes you, तीस पैसे में आप जहाँ तक आ सकती थी आप आ चुकी।
<coughs> नो वाली सैड, नहीं, I am going back on this same bus, मैं इसी बस से वापस जा रही हूँ। She took another thirty paise from her pocket, और उसने अपने पॉकेट से तीस पैसे और निकाले। Handed the coins to the conductor, और उस कंडक्टर को उसने वो कॉइन्स उसके हाथों में रखी। Why is something the matter? क्यों, कोई बात है क्या? नो नथिंग्स द मैटर, नहीं कोई बात नहीं है। I just felt like having a bus ride, मेरा तो बस बस में घूमने का मन कर रहा था। That's all, बस यही बात थी। Don't you want to have a look at the sights now that you are here? अब जब आप यहाँ पे आई हो तो आप शहर को घूम क्यों नहीं आती या उन दृश्यों को देख क्यों नहीं आते? क्या आप उनको देखना नहीं चाहती हो? All by myself, oh I would be much afraid. <coughs> मैं अकेली ना, मैं इससे बहुत, मैं बहुत डरी हूँ, डर जाऊँगी। Greatly amused by the girl's way of speaking, उस लड़की के बात करने के तरीके से बहुत खुश होकर द कंडक्टर सेड, कंडक्टर ने कहा, but you weren't afraid to come in the bus, लेकिन तुम बस में आने से तो नहीं डरी। Nothing to be afraid of about that, इसमें डरने की कोई बात ही नहीं थी। She answered, ये उसने जवाब दिया। वेल, खैर, then why not go to that stall over there, <coughs> वहाँ लगे हुए स्टॉल पर क्यों नहीं जाती? Have something to drink, वहाँ जाकर कुछ पियो। <coughs> Nothing to be afraid of about that either, वहाँ पर जाने में भी किसी बात का डर नहीं है। Oh no, I couldn't do that, नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकती। Well then let me bring you a cold drink, क्या मैं तुम्हें कोल्ड ड्रिंक ला कर दूँ? No I don't have enough money, नहीं मेरे पास पैसे नहीं हैं। Just give me my ticket that's all, मुझे तो सिर्फ मेरी टिकट दे दो बस। It will be my treat and not cost you anything, ये मेरी तरफ से दावत होगी और इसकी कोई कीमत नहीं होगी। No no she said firmly, उसने दृढ़ता से कहा नहीं नहीं please no. The conductor shrugged, conductor ने अपने कंधे को उचकाया। And they waited until it was time for the bus to begin the return journey, और उसने तब तक इंतज़ार किया जब तक कि बस के वापस जाने का समय नहीं हो गया। Again there weren't many passengers, एक बार फिर से <coughs> बस में ज़्यादा यात्री नहीं थे, ज़्यादा पैसेंजर्स नहीं थे। Won't your mother be looking for you, the conductor asked when he gave the girl her ticket. जब उसने उस लड़की को टिकट दिया, जब कंडक्टर ने उस लड़की को टिकट दिया तो उसने पूछा कि क्या तुम्हारी माँ तुम्हें नहीं ढूंढ रही होगी?
No, no one will be looking for me, she said. उसने कहा मुझे कोई नहीं ढूंढ रहा होगा। The bus started again. एक बार फिर से वो बस चली। There were the same wonderful sights. और एक बार फिर से वही शानदार दृश्य उसके सामने थे। Valli wasn't bored in the slightest. Valli जरा सा भी बोर नहीं हुई थी। Greeted everything with the same excitement she had felt the first time. उसने उसी तरह से उन हर चीज़ को, हर दृश्य को उसी ही, उतनी ही उत्तेजना के साथ, उतने ही एक्साइटमेंट के साथ देखा, महसूस किया जितनी एक्साइटमेंट के साथ उसने पहली बार देखा था। बट सडनली, लेकिन अचानक, she saw a young cow lying dead by the road side. <coughs> लेकिन अचानक उसने देखा कि वो यंग काउ सड़क पर मरी हुई पड़ी थी। Just where it had been struck by some fast moving vehicles. और ठीक वहीं पर हो सकता है किसी तेज चलने वाले वाहन से वो टकरा गई हो या उससे वो कुचल गई हो। Isn't that the same cow that ran in front of the bus on our trip to town? क्या ये वही गाय नहीं है जो बस के आगे आगे चल रही थी जब हम शहर की तरफ जा रहे थे? She asked the conductor. उसने कंडक्टर से पूछा। The conductor nodded. Conductor ने अपनी गर्दन को हिलाया। And she was overcome with sadness. और वो दुख से भर गई। What had been a lovable, beautiful creature just a little while ago. कितना प्यारा, कितना सुंदर ये एक प्राणी था कुछ देर पहले। And had now suddenly lost its charms. और अब उसने अपनी प्यारेपन को खो दिया है। एंड इट्स लाइफ, अपने जीवन को खो दिया है। लुक्ड सो हॉरिबल, और अब वो कितना हॉरिबल लग रहा है। So frightened as it lay there, और डर लगा हुआ कितना डरावना लग रहा है। लेग स्प्रेड ईगल्ड, उसकी टांगें फैली हुई हैं। A fixed stare in its lifeless eyes, उसकी आँखें जहाँ रुकी हैं वहीं रुकी पड़ी हैं। ब्लड ऑल ओवर, चारों तरफ खून ही खून है। The bus moved on, बस चलती चली गई। The <coughs> the memory of the dead cow haunted her. उस गाय, मरी हुई गाय की याद उसे डरा रही थी। डैम्पनिंग हर इंथ्यूजियाज्म, उसके उत्साह को कम कर रही थी। She no longer wanted to look out the window. अब वो खिड़की से बाहर और अधिक देखना नहीं चाहती थी। She sat thus glued to her seat. वो अपनी सीट पर चिपक कर बैठ गई। Until the bus reached her village at 3:40, जब तक कि बस तीन बजकर चालीस मिनट पर बस अपने गांव पर नहीं पहुंची, तब तक वो सीट पर ही चिपकी रही।
She stood up, फिर वो खड़ी हुई, एंड स्ट्रेच्ड हरसेल्फ, <coughs> अपनी सुस्ती को उतारा। Then she turn to the conductor, फिर वो कंडक्टर की तरफ मुड़ी, एंड सेड, और कहा, well sir, I hope to see you again. श्रीमान, उम्मीद करती हूँ कि आपसे जल्दी मिलूंगी। Okay madam, he answered her smiling, उसने उसको मुस्कुराते हुए कहा। Whenever you feel like a bus ride, come and join us. जब कभी भी आपका बस में घूमने का मन करे, आना, हमारे साथ जुड़ जाना। And don't forget to bring your fare, और अपना किराया लाना मत भूलना। She laughed, वो हंसी, jumped down from the bus, बस से कूद गई। Then away she went, फिर वो सीधा गई, रनिंग स्ट्रेट फॉर होम, फिर वो सीधा घर की तरफ भाग कर गई। When she entered her house, जब उसने अपने घर में प्रवेश किया, she found <coughs> her mother awake, उसने अपनी माँ को जागा हुआ पाया। And talking to one of Valli's aunts, जो वली की किसी चाची से बात कर रही थी, the one from South Street, जो साउथ की गली से आई थी। This aunt was a real chatterbox, never closing her mouth once she started talking. वो आंटी सच में बहुत, वास्तव में बहुत बोलने वाली थी। अगर वो एक बार बोलना शुरू कर दे तो वो अपना मुंह बंद कभी नहीं करती थी। And where have you been, said her aunt when Valli came in. जब वली अंदर आई तो उसने पूछा कि आप कहाँ गई हुई थी या कहाँ से होकर आ रही हो। She spoke very casually, not expecting a reply. उसने बहुत ही मतलब जैसे खाना पूर्ति करने के हिसाब से ही उसने उससे बात की, उस बात की उम्मीद नहीं कर रही थी कि वो उसको रिप्लाई करेगी। सो वली जस्ट स्माइल, तो फिर वली सिर्फ, वली सिर्फ मुस्कुराई। And her mother and aunt went with their conversation. फिर उसकी माँ और उसकी आंटी अपनी बातचीत में <coughs> लग गए। Yes you are right, her mother said. उसकी माँ ने कहा हाँ आप ठीक कर रही हो। So many things in our midst, हमारे बीच में बहुत सारी चीज़ें हैं। And in the world outside, इस दुनिया के बाहर, यानी इस, अ, हमारे घर से बाहर दुनिया में बहुत सारी चीज़ें हैं। How can we possibly know about everything, ऐसा कैसे संभव, संभव है कि हम हर चीज़ के बारे में जान पाएँ। And even when we do know about something, और जबकि हम कुछ ही चीज़ों को जान पाते हैं। We often can't understand it completely, हम पूरी तरह से किसी भी चीज़ को कभी नहीं समझ सकते। Can we, समझ सकते हैं? ओ यस, ब्रीथड वली। वली ने सांस, राहत की सांस ली और कहा हाँ। What asked her mother, उसकी माँ ने पूछा क्या? व्हाट्स that you से, क्या कहा तुमने? ओ said Valli, I was just agreeing with what you said about things happening without our knowledge. हाँ, मैं तो सिर्फ आपकी उस बात से अपनी सहमति दे रही हूँ कि जो कुछ भी बाहर, हमारी नॉलेज के बाहर जो कुछ भी हो रहा है, <coughs> हम उसमें कुछ नहीं कर सकते।
Just a chit of a girl she is, said her aunt. उसकी आंटी ने कहा कि ये कैसी लड़की है। And yet look how she pokes her nose into our conversation. देखो ये किस तरह से हमारी बातचीत के बीच में ये दखल अंदाजी कर रही है। Just as though she were a grown lady. मानो ये दखल अंदाजी तो ऐसे कर रही है मानो ये बहुत एक बड़ी या ग्रोन अप लेडी हो गई हूँ। Valli smiled to herself. वली मुस्कुराई। She didn't want them to understand her smile. वो नहीं चाहती थी कि वो उसकी मुस्कुराहट को समझ पाएँ। बट then, लेकिन फिर भी, there wasn't much chance of that was there. लेकिन फिर भी इन चीज़ों के ज़्यादा चांसेस नहीं थे। I hope आपको ये कहानी पसंद आई होगी। अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें।